डेली इनिवर्सिटी का तो रेजिस्टेशन है वो स्टार्ट होने वाला है 25 अप्रील से उसका अप्लिकेशन फॉर्म यानि इनिवर्सिटी पोर्टल उपेन हो जाएगा से उटी पीजी के बाद आप सभी को इनिवर्सिटी के पोर्टल के जाके रेजिस्टेशन करना है क्योंकि आप रेजिस्टेशन नहीं करोगे तो इनिवर्सिटी को नहीं पता चलेगा क्या आप उनके अटमिसन लेना साथ हो तो पर्टिकुलर हर इनिवर्सिटी को आपको फो ने इस पे अभी तक कोई official update नहीं दिया है कुछ news articles मुझे मिले जिसमें इस तरीके के बात की गई थी कि first week of में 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 वो लोग अपना prospectus देने वाले हैं या admission का जो पूरा brochure है वो आपको दे देंगे तो मैं उमीद करता हूं कि JNU भी बहुत जल्द आपको update करें तो हम लो आप इस में जाके पता करके आपको confirm कर दूगा और मैंने पता किया था तो यह था कि जो यहां पर controller है यानि जो controller examination है वो PSD admission पर काम कर रहा है उसका result बहुत जल्द आने वाला है उसकी result आने के बाद वो totally पीजी पर काम करने लगेंगे तो JNU के लिए यही है फिराल कि आप 10th में के पहले updated रहो मेरे वीडियो देखते रहो बाकी कोई भी अगर उसरे related problem आता है कोई अपडेट आता है latest update आता तो मैं आपको inform कर दूगा तो मस्कुराते ने बहुत सरे सुकाम नाय है और इस वीडियो के जलिस अपने status लगा लो चनल को subscribe कर लो तो कि यहां पर आपको आरेक लिए देखके access कर सकते हो तो मस्कुराते हैं चलको subscribe करें वीडियो को like करें हर हर महादेव